नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। आशा करती हूँ बेटा आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। बेटा आप लोगों की समर वेकेशन ख़त्म हो गई हैं। समर वेकेशन में जो भी आपकी एक्स्ट्रा क्लासेस लग रही थी वो अब ख़त्म हो गई हैं। अब जुलाई से आपके स्कूल खुलने वाले हैं और वहाँ पर आपको पढ़ाया जाएगा आपका syllabus. कौन सा syllabus? जिस syllabus के बिहाफ पे आपका सेशन बाईस तेईस का बोर्ड एग्ज़ाम होने वाला है। बेटा आप लोगों को पता है कि इससे पहले कोविड के चलते दो बार बोर्ड एग्ज़ाम हुए थे, term first and term two, और इस बार आपका सिर्फ एक ही बोर्ड एग्ज़ाम होने वाला है जो दो टर्म में डिवाइडेड नहीं है। इसका मतलब आपका पूरा हंड्रेड परसेंट जो पेपर है वो आपका आएगा सौ नंबर का। ठीक है। अब जो बच्चे आ, मतलब ऐसे गृह विज्ञान यानी कि Home Science पढ़ रहे हैं, चाहे उनके पास एडिशनल है चाहे मेन सब्जेक्ट है, तो आप लोगों को पता है कि बेटा ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। इसके अंदर तीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है और सत्तर नंबर की आपकी थ्योरी होती है। तो कौन कौन से चैप्टर आपको इस बार बाईस तेईस में पढ़ने हैं और उन चैप्टर से कितने नंबर का क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, किस चैप्टर से आपका ज़्यादा मार्क्स का एग्ज़ाम में पूछा जाएगा और कौन से चैप्टर से कौन से यूनिट से कम आएगा, उसको जानेंगे हम इस वीडियो में। लेकिन बेटा अगर आप शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा सबसे पहले आप शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी मेरी वीडियो को शेयर करें अगर आपको लगता है कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल है। तो बेटा बाईस तेईस का ये आप लोगों का syllabus है जो कि cbse ने दिया है। तीन घंटे का आप लोगों का एग्ज़ाम होगा जैसा कि आप लोगों को पता ही है, और आपकी छः यूनिट्स इसके अंदर है, जिसके अंदर पहली यूनिट है कार्य आजीविका तथा जीविका, जो कि बेटा पाँच मार्क्स में आएगी। सेकंड है आपकी पोषण, खाद्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी, इससे तेईस नंबर का पेपर आपका बनाया जाएगा। यूनिट थर्ड मानव विकास और परिवार अध्ययन से दस नंबर का बनाया जाएगा। यूनिट फोर है कपड़े और परिधान, सत्रह नंबर का पेपर इससे होगा। संसाधन प्रबंधन दस नंबर में पूछा जाएगा। संचार और विस्तार ये पाँच नंबर में आपसे पूछा जाएगा। इस तरह से आपके सत्तर नंबर की थ्योरी और इन्हीं में से कुछ प्रैक्टिकल आपको कराए जाएंगे, तो तीस नंबर के प्रैक्टिकल करके आपका पूरा हंड्रेड मार्क्स का पेपर आपका तैयार कराया जाएगा। अब इन यूनिट्स में से कौन-कौन सी चीज़ें आपको पढ़नी हैं और कौन-कौन से टॉपिक हैं जिन्हें आप छोड़ सकते हैं, उसको हम इस वीडियो में देख लेंगे। तो सबसे पहले जो आपकी इकाई है फर्स्ट, कार्य आजीविका तथा जीविका, इसके अंदर आप इसकी प्रस्तावना पढ़ेंगे जिसमें इसके कार्य देखेंगे, जीविकाओं को देखेंगे, आजीविकाओं को देखेंगे, भारत के जो ट्रेडिशनल बिजनेस हैं उनको देखोगे, जैसे कि कृषि हो गया, हस्तशिल्प हो गया, भारतीय पाक प्रणाली हो गया या फिर चित्रण कला हो गया।
इसके अलावा कार्य, आयु और जेंडर के बारे में आप यहाँ पर देखेंगे। स्त्रियों और उनके कार्यों से संबंधित मुद्दों को आप यहाँ पर जानोगे। केजीबी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजनाओं के बारे में आप यहाँ पर जानोगे। कार्य के प्रति मनोवृत्तियाँ तथा दृष्टिकोण आजीविका के लिए जीवन कौशल, जिसके अंदर आप उनकी मनोवृत्तियाँ और दृष्टिकोण समझोगे। आजीविका के लिए कौन से जीवन कौशल होने चाहिए, कार्यस्थल पर आवश्यक प्रक्रिया कौशल क्या रहता है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर पढ़ेंगे। ठीक है, सेकंड इकाई है आपकी पोषण, खाद्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी। इसके अंदर जो आपका चैप्टर है एक है नैदांतिक पोषण और आहार की। तो इसके अंदर आपको पोषण देखना है, नैदांतिक पोषण देखना है, इसका महत्व देखना है, मूलभूत संकल्पनाएं, आहार चिकित्सा, आहार के जो प्रकार हैं, नियमित और संशोधित आहार, तरलता में परिवर्तन, भोजन देने के क्या तरीके होते हैं, ये सारी चीज़ें आप इस चैप्टर में देखेंगे। और इसी यूनिट का जो सेकंड चैप्टर है वो है जन पोषण तथा स्वास्थ्य। जन पोषण तथा स्वास्थ्य में इसके बारे में आप जानोगे, महत्व जानोगे, इसकी संकल्पना जानोगे, जन स्वास्थ्य पोषण जानोगे, भारत में पोषण संबंधी समस्याएँ कौन-कौन सी हैं, प्रोटीन, ऊर्जा, कुपोषण, सूक्ष्म पोषकों की कमी, लौह तत्व की कमी, विटामिन ए की कमी, आयोडीन की कमी से कौन-कौन से रोग होते हैं, उन सारी चीज़ों को आप यहाँ पर जानोगे। और पोषण समस्या का सामना कैसे करना है, उनको ख़त्म कैसे करना है, तो वो सारी चीज़ें आप इसमें पढ़ेंगे। इसके अलावा भारत में संचालित पोषण कार्यक्रम कौन-कौन से हैं वो सभी आपको पढ़ने रहेंगे, जैसे आई सी डी एस हो गया, पोषणहीनता नियंत्रण कार्यक्रम, आहार पूरक कार्यक्रम, भोजन सुरक्षा कार्यक्रम, ये सारी। इसके अलावा बेटा स्वास्थ्य देखभाल कार्य क्षेत्र भी आपको पढ़ना है। इसके अलावा बच्चे मैं आपको यहाँ पर बता दूँ तो ये आपके यहाँ पे इन चैप्टर से कौन-कौन से प्रायोगिक कार्य दिए जा सकते हैं। तो चैप्टर जो आपकी यूनिट फर्स्ट थी उस यूनिट से कोई भी प्रायोगिक कार्य आपको नहीं दिया जाएगा, लेकिन जो आपकी सेकेंड यूनिट है उधर से आपको जो प्रायोगिक कार्य दिया जा सकता है वो है वृद्ध जनों के लिए सामान्य आहार को मृदु आहार में परिवर्तित करना। और जो सेकेंड इसी चैप्टर से आपको प्रायोगिक कार्य यानी कि आपका प्रैक्टिकल वर्क दिया जा सकता है वो है पोषण कार्यक्रमों के लिए पूरक खाद्य पदार्थों को विकसित करना और तैयार करना। इसी के अंदर यानी सेकेंड यूनिट में ही जो आपका चैप्टर है वो है खाद्य प्रसंस्करण और प्रौद्योगिकी। इसमें आप थ्योरी में पढ़ेंगे इसकी प्रस्तावना, महत्व, मूलभूत संकल्पनाएं, खाद्य विज्ञान, खाद्य संसाधन, खाद्य प्रौद्योगिकी और खाद्य उत्पादन। इसके अलावा खाद्य संसाधन और प्रौद्योगिकी का विकास, संरक्षण का महत्व, खाद्य संरक्षण का महत्व, खाद्य पदार्थों का वर्गीकरण, सीमा के प्रकार, आधार, जीविका की तैयारी और कार्य क्षेत्र। जहाँ इस चीज़ को आप थ्योरी में पढ़ेंगे तो वहीं प्रैक्टिकल में आपको स्कूल की कैंटीन के लिए या एक मध्याह्न भोजन यानी कि दोपहर के लंच के लिए आपको एक सप्ताह के व्यंजन का मेन्यू बनाना है, तो ये आपको प्रैक्टिकल में दिया जा सकता है। इसके अलावा चौथा प्रैक्टिकल एक संसाधित खाद्य उत्पाद का डिज़ाइन बनाना, उसे तैयार करना और उसका मूल्यांकन करना भी आपको इस यूनिट से दिया जा सकता है। ठीक है बेटा, अब इसके बाद इसी यूनिट में आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है खाद्य गुणवत्ता और खाद्य सुरक्षा। तो वही सब इसकी प्रस्तावना, महत्व, मूलभूत संकल्पना जिसके अंदर आ जाएगा खाद्य सुरक्षा, संकट, खाद्य संक्रमण, खाद्य विषाक्तता, खाद्य गुणवत्ता, खाद्य मानक नियम जो एफ एस एस ए ने दिया है 2006 में, उसके बारे में आप यहाँ पर पढ़ेंगे। और उसके शोध व्यापार से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के साथ जो जो समझौते हुए हैं जो कि यहाँ पर दिए गए हैं, इन समझौतों को भी आपको पढ़ना है। खाद्य सुरक्षा प्रबंधन प्रणालियों को भी आप यहाँ पर देखोगे और समझोगे। और इसके अलावा जो आपको पांचवा प्रैक्टिकल दिया जा सकता है वो है खाद्य अपमिश्रण के लिए गुणात्मक परीक्षण, शुद्ध घी, चाय पत्ती, साबुत काली मिर्च, हल्दी पाउडर, दूध और हींग। ठीक है बेटा, इसके अलावा आपकी है यूनिट तीन जो है मानव विकास और परिवार अध्ययन। इस इकाई में जो आपका चैप्टर फर्स्ट है वो है प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा। इसकी संकल्पना, महत्व के साथ साथ जीविका की तैयारी और कार्यक्षेत्र आप पढ़ेंगे। इस अध्याय से आपको कोई भी प्रैक्टिकल वर्क नहीं दिया जाएगा। सेकंड अध्याय जो आप पढ़ेंगे वो है बच्चों, युवाओं और वृद्धजनों के लिए सहायक सेवाओं, संस्थाओं और कार्यक्रमों का प्रबंधन। तो इसका महत्व, मूलभूत संकल्पना और बच्चे संवेदनशील क्यों होते हैं, ये चीज़ें आप देखेंगे। इसके अलावा कौन-कौन सी पहल जो एन जी ओज़ हैं वो करती हैं इस क्षेत्र में, तो I C D S, S O S बाल गांव, सरकार द्वारा चलाए जा रहे बाल गृह, गोद लेना, युवा क्यों संवेदनशील होते हैं, भारत में युवा कार्यक्रम, वृद्ध जन क्यों संवेदनशील हैं, वृद्ध जनों के लिए कुछ कार्यक्रम, जीविका की तैयारी और कार्य क्षेत्र, ये सारी चीज़ें आपको इसमें पढ़नी रहेंगी। इसके अलावा बेटा आपको जो प्रायोगिक यानी कि प्रैक्टिकल वर्क दिया जा सकता है वो है स्थानीय रूप से उपलब्ध और देसी सामग्री का उपयोग करके बच्चे आयु उपयुक्त के लिए कोई भी खिलौना तैयार करना हो सकता है, या फिर समुदाय में बच्चों, किशोरों, वयस्कों के लिए सामाजिक रूप से प्रासंगिक संदेशों को संप्रेषित करने के लिए शिक्षण सामग्री तैयार करनी हो सकती है। यूनिट छः है बेटा जिसके अंदर आपको संचार और विस्तार यानी कि जो आ, संचार से रिलेटेड यूनिट है, उसके अंदर आपको हो सकता है विकास संचार और पत्रकारिता वाला चैप्टर पढ़ना है। उसमें आपको प्रस्तावना, महत्व, उसकी संकल्पनाएँ, विकास, विकास पत्रिका, विकास संचार, संचार की विधियाँ, जिसके अंदर आपका अभियान, रेडियो, टेलीविज़न, मुद्रण माध्यम, सूचना और संचार, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। बेटा यहाँ तक जो आप सिलेबस देख रहे हैं कि 30 सितंबर 2022 तक मध्य मध्यावधि परीक्षा 2022-23 का पाठ्यक्रम पूरा करना, मतलब कि ये आपके जो आपको पता है कि मिड टर्म हो रहे होते हैं, तो ये आपके मिड टर्म तक का सिलेबस है। और इसके बाद आपके जो half yearly mid term exam होते हैं वो एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे। ठीक है बेटा, और इसी के साथ आप लोगों के एग्ज़ाम के बाद प्रैक्टिकल होगा जैसा कि ऊपर दिया गया है। अब जो बाकी यूनिट छूट गई हैं उन यूनिट को आप पढ़ोगे अपने सेकंड टर्म में, ठीक है। और वो कौन कौन सी यूनिट है, तो वो है इकाई फोर, वस्त्र एवं परिधान। वस्त्र एवं परिधान को बेटा आप अपने सेकंड टर्म में पढ़ोगे और इसके अंदर आप वही सब पढ़ोगे, मतलब जो डिज़ाइंस हैं, रंग है, बुनावट है, रेखा आकृतियाँ, ये सारी चीज़ें आप पढ़ोगे, डिज़ाइन के सिद्धांत पढ़ोगे। और जो प्रैक्टिकल इसमें आपको दिया जा सकता है वो है अनुपयुक्त वस्त्र डिज़ाइन तकनीकों का प्रयोग करके कोई एक वस्तु तैयार करना, बंधाई और रंगाई करना, बाटिक प्रिंटिंग, ब्लॉक प्रिंटिंग, ये सब आपको करना होगा। किसमें, आपके जो मिड टर्म्स एग्ज़ाम होंगे उसके बाद। फिर आपका नेक्स्ट चैप्टर है फैशन डिज़ाइन और व्यापार, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है बेटा ये। फिर ये वाला चैप्टर आपको पढ़ना होगा जिसके अंदर आपको फैशन का विकास, उसके केंद्र, इन सब के बारे में पढ़ना होगा, व्यापार, फैशन का, फैशन का खुदरा संगठन। अब वस्त्रों की देखभाल आपका नेक्स्ट चैप्टर है, जिसके अंदर आपको धुलाई के उपकरण, सुखाने के उपकरण, स्त्री प्रेस के उपकरण, संस्थाएं, जीविका की तैयारी, कार्य क्षेत्र, सारी चीज़ें हो जाएंगी। और प्रैक्टिकल आपका हो सकता है सफ़ेद सूती वस्त्र से विभिन्न प्रकार के दाग धब्बों को हटाना, बॉल पेन, सब्जी, करी, चिकनाई, ग्रीस, ये सारे दागों को हटाना, कैसे हटाते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका जो इकाई है वो है इकाई पाँच, संसाधन प्रबंधन। तो बेटा इसके अंदर आपको आतिथ्य प्रबंधन के बारे में पढ़ना है। अतिथि हमारे घर में आता है तो किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, तो वो महत्व, उसकी संकल्पनाएं, ठीक है। और उसके लिए हमें कौन-कौन से विभाग विभाजित किए जाते हैं, क्या उस समय कार्य करने का तरीका होता है, ये सारी चीज़ें आप इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और इसमें आपका जो प्रैक्टिकल वर्क हो सकता है, निर्धारित पद के लिए विज्ञापन करना या मूल्यांकन करना, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट अध्याय इसी यूनिट में है बेटा, उपभोक्ता शिक्षा और संरक्षण। इसके अंदर आप उपभोक्ता शिक्षा और संरक्षण के महत्व को जानोगे, उपभोक्ता अपवाद, उपभोक्ता व्यवहार, उपभोक्ता फोरम और उपभोक्ता आगमन आगमन संख्या, इन सबको आप देखोगे।
इसके अंदर आपको प्रैक्टिकल के लिए दिया जा सकता है उपभोक्ता शिक्षा और संरक्षण के लिए डिटेल्स तैयार करना, पैम्पलेट तैयार करना, ठीक है, और उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के बारे में बताना, उनके कर्तव्य, उनके संगठन, उनकी समस्याएँ। तो बेटा ये आपका syllabus है जो कि लगभग आपका पंद्रह दिसंबर तक आपके स्कूल में कंप्लीट करा दिया जाएगा। और इसके बाद फिर बेटा आपकी एग्ज़ाम ली जाएगी प्री बोर्ड की और फिर उसके बाद बोर्ड की। तो ये है आपका syllabus बाईस और तेईस के लिए, जिसको आपको पढ़ना है, जिससे कि आप अच्छे मार्क्स ला सकें। और इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए, अपने syllabus को कवर करने के लिए आप शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो बेटा मेरी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और बेटा इसके बाद ही मैं एक वीडियो और अपलोड करूँगी जिसके अंदर मैं आपको Home Science का syllabus इंग्लिश मीडियम में बताऊँगी, जो कि बच्चे Home Science इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं उनके लिए।